घटना चक्र का भारतीय इतिहास का जो हल प्रश्न पत्र है, तो इसमें अब मध्यकालीन भारतीय इतिहास में जो अकबर एरा चल रहा था तो उसके क्वेश्चन आंसर से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अकबर को हुमायूं की मृत्यु की सूचना मिलने पर राजगद्दी पर बैठाया गया था? तो कलानौर में बिठाला गया था। ठीक है, कलानौर में राजगद्दी पर बिठाया गया था। इसमें हुमायूं की मृत्यु डी हो जाएगा। हुमायूं की मृत्यु के अवसर पर अकबर पंजाब में सिकंदर सूर को समाप्त करने में संलिप्त था। उस अवसर पर बैरम खां उसके संरक्षक के रूप में कार्य कर रहा था। हुमायूं की मृत्यु की सूचना मिलने पर पंजाब में गुरदासपुर जिले के निकट कलानौर नामक स्थान पर 14 फरवरी 1556 को अकबर को मुगल बादशाह घोषित किया गया। उस समय अकबर की आयु 14 वर्ष से कम थी। नेक्स्ट है, रा हल्दी घाटी के युद्ध में के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? राणा प्रताप को अपने अधीन लाना, बिल्कुल यही था। मानसिंह की भावना को संतुष्ट करना, साम्राज्यवादी नीति, नहीं ये कुछ नहीं था। हल्दीघाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य राणा प्रताप को अपने अधीन लाना था। अकबर ने अप्रैल पंद्रह सौ छिहत्तर में मानसिंह के नेतृत्व में पाँच हजार सैनिकों को राणा प्रताप के विरुद्ध भेजा। मानसिंह मंडलगढ़ के मार्ग से होता हुआ गोगुंडा गढ़ से चौदह मील दूर हल्दीघाटी दर्रे के निकट पहुंचा। राणा प्रताप भी मुगल सेना का सामना करने के लिए पहाड़ियों से उतरा। फलतः जो युद्ध हुआ वह हल्दीघाटी युद्ध के नाम से प्रसिद्ध है, जिसमें राणा पराजित हुए, उन्हें अरावली की पहाड़ियों में शरण लेनी पड़ी। नेक्स्ट है, हल्दीघाटी का युद्ध किस वर्ष में हुआ था? तो पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था। ठीक है। नेक्स्ट है, हल्दीघाटी युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना के सेनापति कौन थे? तो ये हकीम खां थे। हल्दीघाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में महाराणा प्रताप और मुगल सेनापति मानसिंह एवं आसफ खां के मध्य लड़ा गया। राजपूत योद्धाओं के अलावा राणा की सेना के अग्रभाग का नेतृत्व अफगानों की एक टुकड़ी के साथ हकीम खान सूर कर रहा था। राणा की सेना में भीलों को भी एक छोटी सी टुकड़ी शामिल थी। वह राणा की मुगलों के साथ आमने सामने की आखिरी मुठभेड़ थी। आगे उसने छापामार युद्ध का सहारा लिया। नेक्स्ट है, हल्दीघाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के अलावा राजपूत सेना का सेनापति कौन था? तो राजपूत सेना का हकीम सूर थे। नेक्स्ट है, हल्दीघाटी के युद्ध में महाराणा बी हो जाएगा इसका सही। नेक्स्ट है, हल्दीघाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की राजपूत सेना का सेनापति कौन था? तो हकीम खान सूर थे, बी। दिए गए मानचित्र में छायांकित भाग का एक कालावधि विशेष में अकबर के साम्राज्य को दर्शाता है। ए स्वतंत्र देश का परिचायक है और बी एक नगर की स्थिति दिखाता है। तो बताना है कहाँ से कहाँ तक है। तो ये तो अफगानिस्तान में हो जाएगा, तो काबुल हो जाएगा। काबुल से कहाँ पे आ जाएगा? A B.
काबुल नहीं है, लाहौर है, ठीक है, लाहौर, गोंडवाना टू लाहौर, ए है Gondwana, B Lahore, A Gondwana, B Lahore, ठीक है। <clears throat> तो कौन सा हो जाएगा? 1605 में अकबर, गोंडवाना और लाहौर। उपर्युक्त मानचित्र अकबर के साम्राज्य को दर्शाता है। इसमें ए संकेत में गोंडवाना राज्य स्थित है जो कि अकबर के राज्य से बाहर था, एवं संकेत बी से लाहौर चिन्हित है। अकबर के सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों की जिस ग्रह से स्थापित किए वह था, कौन था? कछवाहों, जहाँ पे वो हरखाबाई के साथ उन्होंने विवाह किया था, भारमल, राजा भारमल की पुत्री। अकबर ने सर्वप्रथम कछवाहा राजपूतों से वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। जिस समय अकबर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह की यात्रा हेतु जा रहा था तो सांगानेर नामक स्थान पर पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में आमेर का राजा बिहारीमल भारमल बादशाह की सेवा में उपस्थित हुआ। उसने अकबर की अधीनता स्वीकार की और उसने अपनी ज्येष्ठ पुत्री हरखाबाई, लोक प्रचलित नाम जोधाबाई का विवाह करने की इच्छा भी व्यक्त की। अकबर ने राजा का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया और अजमेर से लौटते समय सांभर में अपने राजा, उसने राजा बिहारी मल की पुत्री से विवाह किया है। अकबर का प्रथम राजपूत कन्या से विवाह था। निम्नलिखित में से किस परिवार ने सर्वप्रथम अकबर के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किया था? तो कछवाहा, सी हो जाएगा। किस चिश्ती संत की दरगाह पर अकबर दर्शन करने हेतु अधिक जाता था? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की, अजमेर, ठीक है। और फिर उसके बाद समकालीन जो सूफी संत थे शेख सलीम चिश्ती, तो उनके दर्शन हेतु अक्सर सीकरी भी जाता था, फतेहपुर सीकरी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे अकबर ने स्वयं मारा था? तो अदम खां को मारा था। माहम अंगा के पुत्र आदम खां को पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में अकबर ने स्वयं मारा था, क्योंकि उसने अकबर के प्रधानमंत्री अतगा खां की हत्या कर दी थी, ठीक है। नेक्स्ट, राजपूताना के निम्न राज्यों में से किस एक ने अकबर की संप्रभुता स्वयं स्वीकार नहीं की थी? तो ये मेवाड़ के थे राणा प्रताप, ठीक है, बी हो जाएगा इसमें। मेवाड़ राज्य के ने अकबर की संप्रभुता स्वयं स्वीकार नहीं की थी। वहां के शासक राणा प्रताप ने लंबे समय तक मुगलों से युद्ध लड़ा। राणा प्रताप की मृत्यु के बाद उनके पुत्र राणा अमर सिंह ने 1615 ईस्वी में जहांगीर से संधि की थी। नेक्स्ट है, किस राजपूत शासक ने मुगलों के विरुद्ध निरंतर स्वतंत्रता का संघर्ष जारी रखा और समर्पण नहीं किया? तो ये मेवाड़ के महाराजा नहीं, मारवाड़ के राव चंद्र सिंह थे, ठीक है, मारवाड़ के राव चंद्र सेन थे।
पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में मारवाड़ के शासक राव चंद्रसेन ने भद्राजून में मुगल सेनाओं का सामना किया, लेकिन चारों तरफ़ से घिर जाने के कारण उसे सिवाना जाना पड़ा। मुगल सेना ने उसे ढूँढने के लिए अनेक प्रयास किए। राव चंद्रसेन ने पंद्रह में सोजत पर अधिकार कर लिया। अतः अकबर ने पुनः सेनाएँ भेजकर उस पर आक्रमण किया, लेकिन वह पहाड़ी क्षेत्रों में चला गया और पंद्रह सौ इक्यासी में उसकी मृत्यु हो गई। महाराणा प्रताप की भांति उसने मुगलों से निरंतर संघर्ष किया, कभी समर्पण नहीं किया। नेक्स्ट है, अकबर के साथ युद्ध करने वाली दुर्गावती कहाँ की रानी थी? तो ये मंडला की रानी थी दुर्गावती। अकबर पंद्रह में अकबर ने कड़ा पूर्वी प्रदेशों के शासक आसफ खां को गढ़कटंगा गोंडवाना के राज्य को जीतने के लिए भेजा था। किसको? आसफ खां को। हम राज्य में मोटे तौर पर आधुनिक मध्य प्रदेश के उत्तरी ज़िले पड़ते हैं। उसका राजा वीर नारायण अल्पवयस्क था, परंतु उसकी माँ दुर्गावती राज्य पर योग्यतापूर्वक शासन करती थी। उसने वीरतापूर्वक शाही दल का विरोध किया, परंतु गढ़ एवं मंडला वर्तमान जबलपुर ज़िले में है जो के बीच वह युद्ध में वह पराजित हुई। ठीक है। नेक्स्ट है अबुल फजल की मृत्यु इनमें से किसके कारण हुई? तो किसके कारण हुई थी अबुल फजल की? शहजादा सलीम के कारण। इन शहजादा सलीम मतलब जहांगीर ने, जो ओरछा के वीरदेव सिंह जी थे, उन्होंने इसकी हत्या कर दी थी। जब शहजादा सलीम ने विद्रोह कर इलाहाबाद में स्वतंत्र शासक की तरह से व्यवहार करना आरंभ कर दिया था, तब अकबर ने 1602 ईस्वी में दक्षिण से अपने मित्र अबुल फजल को बुलाया। उसी समय सलीम के इशारे से ओरछा के बुंदेला सरदार वीरदेव सिंह ने मार्ग में अबुल फजल की हत्या कर दी। जहांगीर जब सम्राट बना तब उसने वीर सिंह देव को तीन हज़ार का मनसब प्रदान किया था। अतः अबुल फजल की मृत्यु में शहजादा सलीम की भूमिका स्पष्ट थी। नेक्स्ट है, निम्न तथ्यों में से कौन सा तथ्य ऐसा है जो अकबर को राष्ट्रीय सम्राट सिद्ध करने में सहायक नहीं है? अकबर ने इस्लाम धर्म को त्याग दिया, प्रशासकीय एकता एवं कानूनों की एकरूपता, अकबर और द्वारा सांस्कृतिक एकता का प्रयत्न, अकबर की धार्मिक अकबर ने इस्लाम धर्म को त्याग दिया, ये नहीं था। अकबर पहला मुस्लिम शासक था जिसने क्या किया, जिसने इस बात का अनुभव किया कि मुगल साम्राज्य की सुदृढ़ता के लिए भारत के बहुसंख्यक हिंदू जनता का सहयोग प्राप्त करना नितांत आवश्यक है। उसने हिंदू मुस्लिम समुदायों को राष्ट्रीय एकता के सूत्रों में बांधने का प्रयास किया। अकबर का भारत को राजनीतिक एकता प्रदान करने का प्रयत्न, उसकी समान शासन व्यवस्था, समान अर्थ एवं लगान व्यवस्था, समान कर व्यवस्था, सभी को योग्यता के आधार पर राज्य की सेवाओं में उच्चतम स्थान प्राप्त करने की सुविधा, राजपूतों से विवाह संबंध और सम्मान की नीति, सभी धर्मों को समान सुविधा और आदर तथा धार्मिक दृष्टि से एकता लाने का प्रयत्न, फारसी भाषा को राजभाषा बनाना, किंतु सभी भाषाओं की प्रगति में सहयोग, विभिन्न ललित कलाओं की प्रगति और उनकी कला विधियों के समन्वय का प्रयत्न, सांस्कृतिक एकता का प्रयत्न आदि सभी ऐसे कार्य थे जो राष्ट्रीय हित और प्रगति के आधार पर किए गए थे। इस कारण अकबर को राष्ट्रीय सम्राट स्वीकार किया गया। अकबर ने इस्लाम धर्म का त्याग नहीं किया था। अकबर की लोकप्रियता के कारण थे क्या क्या थे? मनसबदारी प्रथा, भू राजस्व व्यवस्था, धार्मिक नीति, सामाजिक सुधार। तो हाँ बिल्कुल ये चारों थे। उसने इन चारों क्षेत्रों में बहुत काम किया। मुगल शासक व्यवस्था को स्थापित करने का श्रेय अकबर को ही है। उसकी केंद्रीय शासन व्यवस्था, बादशाह के पद और अधिकारों एवं कर्तव्यों की व्याख्या, उसकी प्रांतीय शासन, उसकी लगान व्यवस्था, उसकी मुद्रा व्यवस्था, मनसबदारी व्यवस्था आदि सभी को उसके समय सफलता प्राप्त हुई। और अकबर प्रथम मुस्लिम ऐसा शासक था जिसने हिंदू और मुसलमानों को निकट लाने का प्रयत्न किया। अपनी उदार नीति के अंतर्गत उसने बासठ में दास प्रथा, तिरसठ में तीर्थ यात्रा कर और चौंसठ में जजिया कर को समाप्त कर दिया। अपने सामाजिक सुधार में बाल विवाह और सती प्रथा को रोकने का भी प्रयत्न किया था। ठीक है, नेक्स्ट निम्नलिखित में से किस मुस्लिम शासक ने तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया था? तो अकबर ने किया था। डी हो जाएगा इसका आंसर। निम्नलिखित बादशाहों में से किसको एक प्रबुद्ध निरंकुश कहा जा सकता है? प्रबुद्ध निरंकुश, तो ये अकबर था। अकबर एक महान शासक था जिसका साम्राज्य अफगानिस्तान से लेकर गोदावरी नदी के किनारे तक विस्तृत था। वह एक धर्मनिरपेक्ष शासक था, संपूर्ण सत्ता उसी में निहित थी। अतः वह प्रशा के फ्रेडरिक महान और इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ की तरह प्रबुद्ध निरंकुश शासक कहा जाता है। ठीक है, उस, उसके शासनकाल में कानून की दृष्टि में सभी समान थे। नेक्स्ट है, किसने यह आज्ञा दी थी कि आदमी को एक ही स्त्री से विवाह करना चाहिए और वह तभी दूसरा विवाह कर सकता है जब उसकी पहली पत्नी वंध्या हो? तो उसे अकबर ने बोला था। अकबर ने कुछ सामाजिक परंपराओं और व्यक्तिगत मान्यताओं पर अंकुश अवश्य लगाया, परंतु उसने यह कार्य सुधार की दृष्टि से किया। उदाहरण के लिए उसने आज्ञा दी थी कि आदमी को एक ही स्त्री से विवाह करना चाहिए और वह तभी दूसरा विवाह कर सकता है जब उसकी पहली पत्नी वंध्या हो। उसने हिंदू विधवाओं को पुनर्विवाह करने का अधिकार दे दिया और बलपूर्वक स्त्रियों के सती होने पर रोक लगा दी। अकबर ने लड़के, लड़कों और लड़कियों के विवाह की आयु निर्धारित करने का प्रयास किया था। नेक्स्ट है, अकबर ने लड़कियों को अभिभावकों के दबाव से अलग स्वयं की इच्छा से विवाह करने की स्वतंत्रता दी थी। तो दोनों सही है इसमें। अकबर ने लड़कों और लड़कियों के विवाह की आयु निर्धारित करने का प्रयास किया था और साथ में लड़कियों को अभिभावकों के दबाव से अलग स्वयं की इच्छा से विवाह करने की स्वतंत्रता दी थी। ठीक है, नेक्स्ट है, अकबर का शासन जाना जाता है तो क्षेत्रों को जीतने के लिए, अपनी प्रशासनिक व्यवस्था के लिए, न्यायिक प्रशासन के लिए, उसकी धार्मिक कट्टरता के लिए। तो कट्टरता तो था ही नहीं, कट्टरता नहीं थी, तो बी हो जाएगा इसमें एक दो तीन। ठीक है, अकबर अपनी धार्मिक कट्टरता के लिए नहीं अपितु धार्मिक उदारता एवं धार्मिक सहिष्णुता के लिए जग प्रसिद्ध है। उसके द्वारा प्रतिपादित सुलह कुल की नीति उसका सबल प्रमाण है।
नेक्स्ट है, अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख क्या था? सैनिक विभाग का मीर बख्शी कहलाता था। ठीक है, अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत मीर बख्शी मुख्यतः सैन्य विभाग का प्रमुख था, किंतु उसे प्रधान सेनापति नहीं कहा जा सकता। उसका कार्य सैनिकों के वेतन एवं सैनिक संगठन से संबंधित था। वह मनसबदारों की सूची रखता था तथा उसे बादशाह अकबर के समक्ष प्रस्तुत करना करता था। सैनिकों की भर्ती, उसके शस्त्रों की व्यवस्था, सैनिकों का निरीक्षण आदि उसके कार्यों के अंतर्गत था। नेक्स्ट है, अकबर कालीन सैन्य व्यवस्था आधारित थी तो किस पर? मनसबदारी व्यवस्था पर। ठीक है, साम्राज्य के विस्तार एवं शांति सुव्यवस्था के लिए सुसंगठित सेना का होना अत्यंत आवश्यक था। इस दृष्टि से अकबर ने अपनी सैन्य व्यवस्था की अनेक त्रुटियों में सुधार किया। उसने पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में घोड़ों को दागने की प्रथा का पुनः प्रचलन किया, जिससे सेनापति अपने घोड़े न बदल सके और एक घोड़े को दो बार न प्रस्तुत कर सके। इसके पश्चात पंद्रह सौ चौहत्तर से पचहत्तर में अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था के आधार पर सैनिक संगठित किया। मनसब शब्द का अर्थ श्रेणी या पद है तथा मनसबदार का अर्थ उस अधिकारी से जिसे शाही सेना में एक पद या श्रेणी प्राप्त थी। अकबर की मनसबदारी व्यवस्था दशमलव प्रणाली पर आधारित थी। मध्यकालीन भारत में मनसबदारी व्यवस्था क्यों लागू की गई थी? तो राजकीय राजस्व एकत्रित करने हेतु, सैनिकों की सुगमता से भर्ती हेतु, धार्मिक सद्भाव की स्थापना हेतु, स्वच्छ प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए। तो मनसबदारी व्यवस्था स्वच्छ प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए की गई थी। दिए गए विकल्पों में मनसबदारी व्यवस्था को उद्देश्य स्वच्छ प्रशासन सुनिश्चित करना था। नेक्स्ट है, अकबर द्वारा दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा दिया जाने वाला प्रथम व्यक्ति था। कौन था? मुजफ्फर खां तुर्बती था, जिसे दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा दिया गया था। दीवान शब्द फारसी भाषा का है। खलीफा उमर के काल में मुसलमानों ने इसे अपनाया था। वे इसका प्रयोग खजाना विभाग के लिए करते थे। अकबर के शासनकाल में नौवें वर्ष में लेकर तीसवें वर्ष तक दीवान पद मुजफ्फर खां तुर्बती, राजा टोडरमल एवं ख्वाजा शाह मंसूर के हाथों आता जाता रहा। मुजफ्फर खां सरकारी सोपान में दीवान के पद को स्थान दिलाने में सफल रहा। दीवान आर्थिक मामलों एवं राजस्व का सर्वोच्च अधिकारी होता था। नेक्स्ट अकबर ने जिस मनसबदारी प्रणाली को लागू किया वह किस देश में प्रचलित प्रणाली से उधार ली गई थी? अफगानिस्तान, तुर्की, मंगोलिया। तो मंगोलिया से ली गई थी मनसबदारी व्यवस्था, ठीक है।
मुगल मनसबदारी प्रणाली मध्य एशिया मंगोलिया से ली गई थी। इस प्रकार का सैन्य विभाजन चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोल सेना में किया गया था। अकबर द्वारा प्रारंभ मनसबदारी प्रणाली यद्यपि काफ़ी हद तक नवीन थी, तथापि यह मूलतः मंगोल सैन्य विभाजन पर आधारित थी। नेक्स्ट है, अकबर के काल में हर दस घुड़सवार सैनिकों के लिए मनसबदारों को बीस घोड़ों का रखरखाव करना पड़ता था। कारण घोड़ों को यात्रा में आराम देना होता तो युद्ध के समय उनको बदलना आवश्यक होता था। तो ये दोनों सही है, कथन और कारण दोनों सही है और व्याख्या भी कर रहा है, ठीक है। अकबर के काल में हर दस घुड़सवार सैनिकों के लिए मनसबदार को घोड़े रखने होते थे। इसका मूल कारण लंबी यात्रा के दौरान घोड़ों को आराम करना आवश्यक है और युद्ध में उन्हें बदलने की आवश्यकता भी पड़ती थी। जाप्ती प्रणाली किसकी उपज थी? तो जाप्ती प्रणाली अकबर की थी। अकबर के शासनकाल में भू राजस्व वसूली के लिए जाप्ती प्रणाली का प्रचलन हुआ, जो भू भूमि सर्वेक्षण, भू राजस्व निर्धारण के लिए दस्तूर उल अमल और जाप्ती खसरे की तैयारी पर आधारित थी। साम्राज्य के अधिकतर भूभाग में यही प्रणाली प्रचलित थी। नेक्स्ट है, टोडरमल ने किस क्षेत्र में ख्याति अर्जित की थी? तो भू राजस्व में, जो दहसाला व्यवस्था थी, ये टोडरमल बंदोबस्त ही कहलाता था, ठीक है। टोडरमल ने भू राजस्व के क्षेत्र में ख्याति अर्जित की थी। अकबर ने अपने शासन के चौबीसवें वर्ष में आईने दहसाला 1580 में टोडरमल बंदोबस्त नामक नई कर प्रणाली को शुरू करके मुगलकालीन व्यवस्था को स्थायी रूप स्वरूप प्रदान किया। इस प्रणाली का वास्तविक प्रणेता टोडरमल था, इसी कारण से टोडरमल बंदोबस्त भी कहते हैं। उस समय टोडरमल वित्त मंत्री था और उसका मुख्य सहायक ख्वाजा शाह मंसूर था। इस प्रणाली के अंतर्गत अलग अलग फसलों के पिछले दस वर्ष के उत्पादन और उसी समय के उनके प्रचलित मूल्यों का औसत निकालकर उस औसत का एक तिहाई हिस्सा राजस्व के रूप में वसूला जाता था। इनमें से किस कर व्यवस्था को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है? तो दहसाला व्यवस्था को जाना जाता है, बी हो जाएगा। टोडरमल संबंधित थे तो किससे? मालगुजारी सुधारों से, ठीक है, मालगुजारी सुधारों से संबंधित थे। अकबर द्वारा भू राजस्व व्यवस्था के पुनर्निर्धारण हेतु 1570 से इकहत्तर में मुजफ्फर खां तुर्बती और राजा टोडरमल, ये मुजफ्फर खां तुर्बती वही है दीवान, और राजा टोडरमल को अर्थमंत्री के पद पर नियुक्त किया गया था। राजा टोडरमल ने अलग अलग फसलों पर नगद के रूप में वसूल की जाने वाली लगान राशि का 1571 से 1580 ईस्वी के मध्य लगभग 10 वर्ष का औसत निकालकर उस औसत का एक तिहाई भू राजस्व के रूप में निश्चित किया था, जिसे दहसाला मालगुजारी व्यवस्था कहा गया। आईने दहसाला व्यवस्था को टोडरमल व्यवस्था भी कहा जाता था। नेक्स्ट है, कथन है, तानसेन रामबली पांडे को मुगल सम्राट अकबर द्वारा प्रदान की गई पदवी थी। अकबर का विवाह राजा मानसिंह की बहन के साथ हुआ था। कथन टू।
नहीं, बुआ के साथ हुआ था मानसिंह की। थर्ड है अबुल फजल आईने अकबरी के लेखक थे, तो इसमें से बताना है। अच्छा फोर्थ भी है, राजा टोडरमल अकबर की सेना के प्रधान सेनापति थे, तो नहीं सेनापति भी नहीं थे, तो इसमें कौन सा, केवल तीन सही है। अबुल फजल आईने अकबरी के लेखक थे, ठीक है। बाकी तानसेन का नाम राम तनु पांडे था, ठीक है। और तानसेन नाम, तानसेन नाम की जो उपाधि थी, थी उन्हें ग्वालियर या रीवा के राजा द्वारा कहा जाता है कि दी थी, ठीक है। और अकबर ने तानसेन को मियाँ की उपाधि दी थी। किसकी दी थी? मियाँ की। राजा मानसिंह की बहन मानवाई शाह बेगम को का विवाह सलीम में से हुआ था, ना कि अकबर से। आईने अकबरी के लेखक अबुल फजल थे और राजा टोडरमल दीवान थे, ना कि सेनापति। नेक्स्ट है, भूराजस्व प्रशासन के क्षेत्र में शेरशाह एवं अकबर के मध्य निम्नलिखित में से कौन नैरंतर्य की कड़ी थी? तो टोडरमल थी शेरशाह अकबर के मध्य। इतिहास प्रसिद्ध टोडरमल भूराजस्व प्रशासन की दृष्टि से विशेष सम्मान प्राप्त है। अकबर के द्वारा ही आईने दहसाला टोडरमल बंदोबस्त की शुरुआत हुई। इस प्रणाली के प्रणेता टोडरमल ही थे। ख्वाजा साहिब मंसूर से भी इस, इसमें मदद मिली थी, अतएव इसे टोडरमल बंदोबस्त के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अकबर काल में भूराजस्व व्यवस्था की एक प्रसिद्ध नीति आईने दहसाला पद्धति किसके द्वारा निर्मित की गई थी? तो टोडरमल द्वारा। अकबर ने दीन इलाही किस वर्ष प्रारंभ किया था? तो ये किया था पंद्रह सौ बयासी में, ठीक है। और आईने दहसाला ये पंद्रह सौ अस्सी में। अकबर ने पंद्रह सौ बयासी में तौहीद ए इलाही, दीन इलाही की स्थापना की। इसके अंतर्गत अकबर ने सभी धर्मों के मूल सिद्धांतों को सम्मिलित कर इसे सर्वमान्य बनाने का प्रयास किया। दीन इलाही वास्तव में सूफी सर्वेश्वरवाद पर आधारित एक विचार पद्धति थी। इस नवीन संप्रदाय का प्रधान पुरोहित अबुल फजल को बनाया गया था। हिंदुओं में केवल बीरबल ने इसे स्वीकार किया था। राजा भगवान दास और राजा मानसिंह ने इसका सदस्य बनने से इनकार कर दिया था। दीन इलाही का प्रचार किस शासक ने किया था? तो अकबर ने किया था दीन इलाही का प्रचार। पंद्रह सौ बयासी में बनाया गया। दीन इलाही किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? अकबर के द्वारा। किस इतिहासकार ने दीन इलाही को एक धर्म कहा? तो ये कहा था, ये धर्म नहीं था, अबुल फजल इसमें से नहीं है, निजामुद्दीन नहीं है, बदायूनी नहीं है, तो डी है, इनमें से कोई नहीं। अकबर द्वारा प्रवर्तित दीन इलाही कोई धर्म नहीं था, अपितु एक सूफी मत था। उसके नियम सर्वधर्म समन्वय पर आधारित थे। जहांगीर के समकालीन जो मोहसिन फानी ने अपनी रचना उन्होंने की थी दबस्तान मज़ाहिर, तो पहली बार दीन इलाही को एक स्वतंत्र धर्म के रूप में उल्लेख किया था उसने, ठीक है। किसने? जहांगीर के समकालीन मोहसिन फानी थे। इबादत खाने का निर्माण किसने करवाया? तो अकबर ने करवाया था इबादत खाने का।
यहाँ पे सभी धर्मों के लोग आपस में विचार विमर्श, धार्मिक चर्चा करते थे, ठीक है। 1575 में हुआ था, वो फतेहपुर सीकरी में हुआ था इसका, ठीक है। अठहत्तर में क्या किया इन्होंने कि सभी धर्मावलंबियों के लिए इबादत खाने के द्वार खोल दिए थे। और उन्यासी में इन्होंने महजरनामा जारी करवाया, जिसने उस धर्म के मामले में सर्वोच्च बना दिया। इस पर पांच उलेमाओं या इस्लामी धर्मविदों के हस्ताक्षर थे। महजर को स्मिथ और वुल्जले हैग ने अचूक आज्ञा पत्र कहा है। मजहर महजर जारी करने के बाद अकबर ने सुल्तान आदिल और इमाम आदिल की उपाधि धारण की थी। इस स्मिथ महोदय ने कहा था, दीन इलाही अकबर की मूर्खता का स्मारक है, उसकी बुद्धिमत्ता का नहीं। फतेहपुर सीकरी का इबादत खाना क्या था? तो वह भवन जिसमें विभिन्न धर्मों के विद्वान के साथ अकबर चर्चा करता था, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित इमारतों में से कौन सी इमारत साने फतेहपुर कही जाती है? तो जामा मस्जिद कही जाती है, साने फतेहपुर। सम्राट अकबर द्वारा बसाए गए फतेहपुर सीकरी को वर्ष 1986 में यूनेस्को की विश्व विरासत विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया। उत्तर प्रदेश में स्थित फतेहपुर सीकरी 1571 से 1585 ईस्वी तक मुगल साम्राज्य की राजधानी रही। फतेहपुर सीकरी में मुगल वास्तुकला के स्मारक जैसे जामा मस्जिद, बुलंद दरवाजा, पंचमहल, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा आदि शामिल है। यहाँ स्थित जामा मस्जिद को शान फतेहपुर या शान सीकरी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। कौन सा स्मारक फतेहपुर सीकरी में नहीं है? स्वर्ण महल, जोधाबाई का महल, पंचमहल, अकबरी। अकबरी महल नहीं है, बाकी जोधाबाई का महल है, बीरबल का महल है, स्वर्ण महल है, पंचमहल है, दीवाने खास, दीवाने आम, मरी, जो मरियम महल है उसी को स्वर्ण महल कहते हैं, और बीरबल की कोठी है, ठीक है। दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय और फारसी वास्तु शैली का उदाहरण है? तो हुमायूं का जो मकबरा उनकी पत्नी ने बनवाया था वही है। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है। हुमायूं की पत्नी के संरक्षण में निर्मित हुआ। मीरक मिर्जा ग्यास के द्वारा इसका डिजाइन तैयार किया गया है। मकबरा भारतीय फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है। फारसी या ईरानी वास्तुकला शैली की एक विशेषता दोहरा गुंबद है जो सिकंदर लोदी के मकबरे में भी प्रयोग हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है, सुलह कुल का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो किसके द्वारा किया गया था? अकबर के द्वारा, ठीक है।
बी हो जाएगा इसका आंसर। अकबर की धार्मिक नीति का मूल उद्देश्य सार्वभौमिक सहिष्णुता था। इसे सुलह कुल की नीति अर्थात सभी के साथ शांतिपूर्ण व्यवहार का सिद्धांत भी कहा जाता था। अकबर ने इस्लामी सिद्धांत के स्थान पर सुलह कुल की नीति अपनाई। पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में उसने सभी धर्मों में सामंजस्य स्थापित करने के लिए तौहीद इलाही या दीन इलाही नामक एक नया पंथ प्रवर्तित किया। अकबर की सुलह कुल की नीति राजनीतिक उदारता एवं धार्मिक सहनशीलता के साथ साथ उसके उदारवादी सांस्कृतिक दृष्टिकोण को प्रदर्शित करती है। ठीक है, नेक्स्ट है, अकबर द्वारा अपनाई गई सुलहकुल सार्वभौमिक शांति और भाईचारा की अवधारणा निम्नांकित में से किस पर आधारित थी? तो ये थी राजनीतिक उदारता, धार्मिक सहनशीलता, उदारवादी सांस्कृतिक दृष्टिकोण, तो ये तीनों आ जाएँगे। किस मुगल बादशाह के विरुद्ध जौनपुर में फतवा जारी हुआ था? तो अकबर के विरुद्ध हुआ था। ठीक है, जौनपुर में। जौनपुर के एक धर्मगुरु या काजी मुल्ला मोहम्मद यजदी ने सभी मुसलमानों को अकबर के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए फतवा जारी किया था 1580 में। कथन है, अकबर ने 1602 ईस्वी में फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा बनवाया। 1602 में यह निर्माण अकबर ने अपने पुत्र जहांगीर के जन्म की खुशी में बनवाया। तो ये दोनों ही गलत है, ये सही है और अच्छा 1602 में ही बनवाया गया था बुलंद दरवाज़ा, ठीक है, लेकिन ये वाला गलत है, जहांगीर के जन्म के खुशी में नहीं बनवाया था, विजय के उपलक्ष्य में बनवाया था ये। अकबर ने सीकरी का निर्माण पंद्रह सौ अड़सठ से उनहत्तर में आरंभ करवाया था तथा बाद में गुजरात विजय के पश्चात इस नगरी को फतेहपुर सीकरी कहा जाने लगा। एक वर्ग के इतिहासकारों का मत है कि गुजरात विजय के उपलक्ष्य में सम्राट अकबर ने सीकरी के बुलंद दरवाजा का निर्माण विजय स्तंभ के रूप में कराया था, जबकि पर्सी ब्राउन ने इसका निर्माण दक्षिण विजय 1601 के उपलक्ष्य में बताता है। ठीक है, तो बहत्तर तिहत्तर भी आ सकता है और 1601 वाला, तो इन्होंने सी माना है, ए सही माना है। ठीक है, घटना चक्र का है ये। निम्न में से किसका निर्माण अकबर ने करवाया था? तो बुलंद दरवाजा का करवाया था, जामा मस्जिद, ताजमहल, कुतुब मीनार इनका नहीं करवाया था। निम्न में से किस मुगल सम्राट ने शिक्षा संबंधी सुधार किए थे? तो अकबर ने किए थे शिक्षा संबंधी सुधार। मुगल साम्राज्य के अंतर्गत सामाजिक सांस्कृतिक गतिविधियों के विकास के साथ साथ शिक्षा संबंधी विषयों पर भी ध्यान दिया गया। शिक्षा संबंधी महत्वपूर्ण सुधार मुगल शासक अकबर द्वारा दिया गया। अकबर के शासनकाल में शिक्षा के कुछ महत्वपूर्ण केंद्र अजमेर, दिल्ली, सियालकोट, मुल्तान, इलाहाबाद, मुर्शिदाबाद आदि थे। इनमें छात्रों को मुफ्त शिक्षा दी जाती थी। फारसी को राजभाषा का दर्जा प्राप्त था। निज़ामी शिक्षा पद्धति तत्कालीन समय में ख्याति शिक्षा प्रणाली थी। यद्यपि शिक्षा में महत्वपूर्ण सुधार करने वाला मुगल शासक अकबर स्वयं निरक्षर था। नेक्स्ट है फिफ्टी वन, अकबर द्वारा बनाई गई श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती हैं, तो कहाँ पाई जाती हैं? फतेहपुर सीकरी में पाई जाती हैं। ठीक है, इबादत खाना, जोधाबाई का महल, खास महल, पंच महल, ज्योतिषी की बैठक, दीवान आम, दीवान खास और सुल्ताना की कोठी, तुर्की सुल्ताना की कोठी, हवा महल, मरियम की कोठी, बीरबल की कोठी, ये और पर्सी ब्राउन ने स्थापत्य कला का मोती कहा है, तुर्की सुल्तान का जो महल है। अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो जो पंचमहल है वो बौद्ध विहार की तरह है, ठीक है। अकबर ने अपनी नवीन राजधानी फतेहपुर सीकरी में अनेक भवन बनवाए। पंचमहल पिरामिड के आकार का पांच महलों का भवन था और भारतीय बौद्ध विहारों के अनुरूप था, जो अब तक भारत के कुछ भागों में विद्यमान है। ऊपर की ओर छोटी होने वाली पांच मंजिलों वाले आयताकार भवन नालंदा आदि में बने हुए बहुमंजिला बौद्ध विहारों से ली गई प्रेरणा पर आधारित है। नेक्स्ट है, फतेहपुर सीकरी में बादशाह अकबर ने निर्मित कराया था मोती महल, पंचमहल, तो पंचमहल करवाया था। जहांगीर महल स्थित है, कहाँ पे है जहांगीर महल? तो ये आगरा में स्थित है जहांगीर महल। आगरा किला जो है अकबरी शैली का सर्वोत्तम उदाहरण है। यह अकबर महान द्वारा निर्मित सुप्रसिद्ध कला है। इसका निर्माण अकबर के प्रधान कारीगर कासिम खां की देखरेख में हुआ था। किले के अंदर अकबर ने लाल पत्थरों से 500 से अधिक भवनों का निर्माण करवाया था। जहांगीर महल आगरा किले में ही स्थित है। इसका निर्माण अकबर ने अपने पुत्र और उत्तराधिकारी सलीम के रहने के लिए कराया था। इस महल की शैली अधिकतर हिंदू स्थापत्य कला शैली की ओर झुकी है। जहांगीर महल की प्रेरणा ग्वालियर के मानसिंह महल से ली गई है। अकबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो सिकंदरा में स्थित है। अकबर का मक अकबर का मकबरा सिकंदरा नामक स्थान पर है, जिसे सुल्तान सिकंदर लोदी ने अपने नाम पर बसाया था। अकबर ने इसका नाम बहिस्ताबाद रखा था। यह अकबर यह आगरा से पाँच मील की दूरी पर दिल्ली जाने वाली सड़क पर स्थित है। इसके निर्माण की योजना अकबर ने बनवाई थी, किंतु निर्माण जहांगीर ने 1613 में करवाया था। इस मकबरे में पांच मंजिलें हैं। इसकी प्रत्येक ऊपर की मंजिल नीचे की मंजिलों से आकार में छोटी होती गई है। इस मकबरे की विशेषता इसका गुंबद विहीन होना है, ठीक है। निम्न में से किस किले का निर्माण अकबर के राज्य काल में नहीं कराया गया था? दिल्ली का लाल किला, तो हाँ ये शाहजहां ने बनवाया था, शाहजहां के काल में हुआ था। बाकी आगरा का किला, लाहौर का किला, इलाहाबाद का किला अकबर के समय हुआ था। और जो दिल्ली का किला है वो चतुर्भुजाकार लाल बलुआ पत्थर से निर्मित होने के कारण लाल किले के नाम से प्रसिद्ध है। सम्राट और मकबरा, बाबर का मकबरा कहाँ पर है? अकबर का, जहांगीर का और शाहजहां का। तो अकबर का सिकंदरा हो जाएगा, जहांगीर का लाहौर हो जाएगा, बाबर का काबुल हो जाएगा और कौन बचा? शाहजहां का आगरा हो जाएगा। तो क्या बच, क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है।
बाबर काबुल, अकबर सिकंदरा, जहांगीर लाहौर, शाहजहां आगरा। नेक्स्ट है मुगल शासक और मकबरे का स्थान। सूची वन, सूची बाबर, बाबर का हो जाएगा काबुल, हुमायूं, हुमायूं का हो जाएगा दिल्ली, अकबर, अकबर का सिकंदरा और जहांगीर का लाहौर। तो इसमें बी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। बाबर का काबुल, हुमायूं का दिल्ली, अकबर का सिकंदरा और जहांगीर का लाहौर। ओके। अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद जिसके निर्देशन में हुआ है वह है, तो किसके निर्देशन में हुआ था? फैजी के निर्देशन में हुआ था। बाकी महाभारत का रज़मनामा से जो अनुवाद हुआ था वो दो तीन लोगों ने मिलकर किया था। कौन-कौन है? ये अनुवाद विभाग की जो स्थापना हुई थी वो फैजी की अध्यक्षता में हुई थी। और रज़मनामा नाम से जो फारसी में अनुवाद किया था वो नकीब खां बदायूनी और फैजी और भी विद्वानों ने मिल सम्मिलित प्रयासों से किया था। इसके अतिरिक्त बदायूनी ने रामायण का, फैजी ने लीलावती का, अबुल फजल ने कालिया दमन का फारसी में अनुवाद किया था, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था? तो किसने किया था? अब्दुल कादिर बदायूनी ने किया था रज़मनामा नाम से। महाभारत के फारसी अनुवाद का शीर्षक है रज़मनामा, बी हो जाएगा इसका आंसर। सोलहवीं शताब्दी में संपन्न महाभारत का फारसी अनुवाद कहलाता है, तो क्या कहलाता है? रज़मनामा कहलाता है, बी आंसर है। रज़मनामा किस हिंदू ग्रंथ का फारसी अनुवाद है? तो महाभारत का है, सी आंसर होगा। अकबर के इच्छानुसार किसने रामायण का फारसी में अनुवाद किया था? तो अब्दुल कादिर बदायूनी ने किया था। कहते हैं बड़े गुस्से में किया था इसने, क्योंकि कट्टर मुस्लिम था। निम्नलिखित में से किसने रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किया था? और उसे अकबर की ये नीतियाँ भी पसंद नहीं थी इस टाइप की कि अनुवाद करवाना। रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किया था, किसने किया था? अब्दुल कादिर बदायूनी ने किया था। सम्राट अकबर द्वारा निम्न में से किसको जरी कलम की उपाधि दी गई थी? तो मोहम्मद हुसैन को जरी कलम की उपाधि दी गई थी, ठीक है। अकबर के दरबार में प्रसिद्ध ग्रंथकर्ताओं जिनकी एक सूची आईने अकबरी में मिलती है, में सबसे प्रमुख कश्मीर का मोहम्मद हुसैन था, जिसे अकबर ने जरी कलम की उपाधि प्रदान की थी। नेक्स्ट है, जैन साधु जो अकबर के दरबार में कुछ वर्ष रहा और जिसे जगतगुरु की उपाधि सम्मानित किया गया, तो हरिविजय सूरी थे।
हरिविजय सूरी वह जैन साधु था जो अकबर के दरबार में, बी हो जाएगा आंसर, दरबार में कुछ वर्ष तक रहा और जिस जगतगुरु की उपाधि सम्मानित किया गया। पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने उक्त जैनाचार्य को जैन सिद्धांतों को समझने की इच्छा से आहूत किया था। इनकी विद्वता और चिंतन तथा विनम्रता से प्रभावित होकर अकबर ने कुछ दिनों के लिए मांस भक्षण बंद कर दिया था और पशु पक्षियों के वध पर भी रोक लगा दी थी। मुगल दरबार में एक अन्य विद्वान जिन चंद्र सूरी भी रहते थे, जिन्हें युग प्रधान की उपाधि प्रदान की गई थी। वह प्रसिद्ध जैनाचार्य कौन थे जिसको अकबर ने बहुत सम्मानित किया था? तो हरिविजय सूरी थे। बी हो जाएगा आंसर। मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार था, तो दसवंत प्रसिद्ध चित्रकार था। अकबरकालीन चित्रकारों के नाम अबुल फजल ने अपने आईने अकबरी में गिनाए हैं। दसवंत, बसावन, केशवलाल, मुकुंद, मिश्कन, जगन, महेश, खेमकरण, तारा, सांबल, हरिवंश। दसवंत जो एक कहार का बेटा था के काम से अकबर इतना प्रभावित हुआ था कि उसने इसे अपने समय का पहला अग्रणी कलाकार बनने में सहयोग दिया, किंतु बाद में यह महान चित्रकार मानसिक रूप से विक्षिप्त हो गया और पंद्रह सौ चौरासी में इसने आत्महत्या कर ली। इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम का समकालीन भारतीय राजा कौन था? तो अकबर ही था। इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ वन का समकालीन भारतीय राजा अकबर था। ध्यातव्य है कि दिसंबर 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ थी। भारत में उस समय अकबर पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच का शासन, सोलह पाँच तक का शासन था। एलिजाबेथ फ़र्स्ट का शासनकाल पंद्रह सौ अट्ठावन से सोलह सौ तीन ईस्वी था। भारत में किसके शासनकाल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ? तो अकबर के समय हुआ था। ठीक है। जिस मध्यकालीन भारतीय लेखक ने अमेरिका की खोज का उल्लेख किया है वह है कौन है? तो अबुल फजल ने किया था। मुगलकालीन अबुल फजल है विद्वान जिन्होंने अमेरिका की खोज का उल्लेख किया था। अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति कौन था? तो रॉल्फ फिंच था। ठीक है, अकबर के दरबार में आया था जो। रॉल्फ फिंच फतेहपुर सीकरी और आगरा पहुँचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी था। इसने भारत के विभिन्न भागों में भ्रमण करते हुए अनेक स्थानों का अवलोकन किया और सोलहवीं सदी के भारतीय व्यापारिक तथा नगर केंद्रों के बारे में मूल्यवान विवरण प्रस्तुत किया। नेक्स्ट है, अकबर के शासनकाल की निम्नलिखित घटनाओं को कालाक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। जजिया की समाप्ति, इबादत खाना का निर्माण, बज महजर का हस्ताक्षर, दीन इलाही की स्थापना। तो सबसे पहले तो जजिया की समाप्ति हुई थी, उसके बाद दीन इलाही, फिर मजहर। तो एक चार, तो सबसे पहले जजिया की समाप्ति हो जाएगी, फिर उसके बाद इबादत खाने का निर्माण, फिर महजर और फिर दीन इलाही की स्थापना। तो ए हो जाएगा इसका आंसर। अकबर ने जजिया कर की समाप्ति पंद्रह में की थी। उसने फतेहपुर सीकरी में में पंद्रह में इबादत खाने की स्थापना की थी, जिसका उद्देश्य क्या था? उद्देश्य था दार्शनिक एवं धार्मिक विषयों पर वाद विवाद करना था। अकबर ने समस्त धार्मिक मामलों को अपने हाथों में लेने के लिए पंद्रह में महजरनामा की घोषणा की। वह महजरनामा अबुल फजल के पिता शेख मुबारक ने तैयार किया था। अकबर के सभी धर्मों में सामंजस्य स्थापित करने के लिए पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में तौहीद इलाही या देवी एकेश्वरवाद की स्थापना की। अकबर ने बंगाल तथा बिहार को मुगल साम्राज्य में मिलाया तो कब मिलाया था? पंद्रह सौ छिहत्तर में मिलाया था, ठीक है। पंद्रह सौ बहत्तर में सुलेमान करारानी की मृत्यु के बाद उसका पुत्र दाऊद खां गद्दी पर बैठा। दाऊद खां ने अपने को स्वतंत्र घोषित कर पटना के मुगल किले पर आक्रमण किया। अकबर ने मुनीम खां को दाऊद पर आक्रमण करने और बिहार को जीतने का आदेश दिया। मुनीम खां ने दाऊद को एक युद्ध में पराजित किया और पंद्रह सौ चौहत्तर में बिहार पर मुगलों का आधिपत्य हो गया। बारह मार्च पंद्रह सौ छिहत्तर को टोडरमल, मुजफ्फर खां और हुसैन कुली खां ने मिलकर दाऊद को पूर्णतः पराजित किया और पंद्रह सौ छिहत्तर में बंगाल और बिहार पूर्ण रूप से मुगल साम्राज्य में मिला लिए गए। तो ये हमारा सेगमेंट खत्म होता है। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करिए, हमारे चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।